दोस्तों नमस्कार, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि टेलीग्राम आज के समय का और आने वाले समय में एक क्रांतिकारी बदलाव लाने वाला है एजुकेशन की दुनिया में। अर्थात अभी भी आप कह सकते हैं क्रांति के दौर से ही गुजर रहा है, क्योंकि ऑनलाइन एजुकेशन का सबसे अच्छा माध्यम आजकल टेलीग्राम पे ऑनलाइन एजुकेशन देना हो गया है। ये ऑफलाइन की अपेक्षा अच्छा भी है, क्योंकि आप यहाँ पर कोई भी क्लास मन पसंदीदा जो आपके मनपसंद की क्लास है वो एनी टाइम कहीं भी रहते हुए कोई काम करते हुए भी आप लीड लगा के आराम से वो क्लास सुन सकते हो, देख सकते हो। इसके अलावा पीडीएफ मौजूद रहेगी, आप कभी पीडीएफ ओपन करके उसको पढ़ सकते हो, ठीक है। बक, बस बशर्ते कि आपने क्लासेस जो ज्वाइन की हैं वो अच्छी हों, ठीक है। तो आइए आपको हम बताते हैं कि आपको कौन-कौन सा ऐप प्ले स्टोर से अपने डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। सबसे पहले आप प्ले, प्ले स्टोर खोलिए और यहाँ से टेलीग्राम को डाउनलोड और इंस्टॉल करिए, ठीक है। हमने इंस्टॉल किया हुआ है इसलिए ओपन का ऑप्शन आएगा। हमारा टेलीग्राम चल रहा है। आप अपना टेलीग्राम नया अगर अकाउंट बनाएंगे तो वहाँ आपका नंबर मांगेगा, उसके बाद ओटीपी आएगा नंबर डालने के बाद, जैसे आपका व्हाट्सएप पे आता है उसको डालने के बाद आपका अकाउंट खुल जाएगा, ठीक है। अकाउंट खुलने के बाद आपको जो ज्वाइन लिंक हम देंगे, प्रदान करेंगे अपने टेलीग्राम ग्रुप का, जैसे हमारा मेंस का ग्रुप इस समय चल रहा है, यूपीपीसीएस मेंस 2018 का ग्रुप चल रहा है ये, ठीक है ना। इसमें जो क्लासेज आ रही हैं देख लीजिए आप, ये क्लासेस हैं, वीडियो हैं, उसके नीचे इस वीडियो की पीडीएफ है, ठीक है। क्लासेस हैं, उनके नीचे वीडियो की पीडीएफ है, तो लगातार ये क्लासेस हैं, उनकी पीडीएफ है। तो आसानी से आप, जैसे कि आपको कोई क्लास करनी हुई तो आप इसको ओपन कर लीजिए यहाँ से, आपकी क्लासेस यहाँ से स्टार्ट हो जाएंगी, ठीक है। हमने अभी स्लो किया हुआ है आवाज़ इसलिए नहीं आ रही। और आपको पीडीएफ, ये जो पीडीएफ आपको दिया हुआ है ये डाउनलोडेड है, लेकिन यहाँ पर जब डाउनलोड नहीं रहेगा तब तक यहाँ पर डाउनलोड का ऑप्शन रहेगा। यहाँ आप जब क्लिक करेंगे तो इस तरह से, हाँ आपके पास एक और ऐप होना चाहिए, एडोब एक्रोबैट, ये भी आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, ठीक है। इसको जब आप ओपन करेंगे तो ये आपका पीडीएफ ओपन हो जाएगा। इस पीडीएफ को आप ऐसे भी पढ़ सकते हैं, ठीक है, और इसका प्रिंट आउट भी निकाल करके पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो प्ले स्टोर से आप एक और ऐप जो है हम बता रहे हैं जो आपको, यहाँ से आप एडोब एक्रोबैट, ठीक है, एडोब सॉरी ये ये भी आपको डाउनलोड और इंस्टॉल करना है। इसके अलावा एक और ऐप आता है कैम स्कैनर, ठीक है ना, कैम स्कैनर एक ये ऐप आता है, इसको भी आप डाउनलोड और इंस्टॉल कर लीजिए। ये कैसे कार्य करता है मैं आपको बताता हूँ। ये कैम स्कैनर है, ठीक है, इसको आपने ओपन कर लिया, ठीक है, ये इस तरीके से यहाँ पर आप कोई भी पिक ले सकते हो, ठीक है। कोई डॉक्यूमेंट है उसकी पिक आपको लेनी है तो आप यहाँ से ये जो ऑप्शन आपको राइट हैंड साइड में नीचे की तरफ दिख रहा है फोटो का, यहाँ से फोटो खींच के पिक ले सकते हो और इसमें ऐड करते कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे आपको पिक कुछ मैं लेकर दिखा देता हूँ, जैसे ये पुस्तक है, इसकी पिक आपको लेनी है तो यहाँ पर आप इसकी पिक ले सकते हो डॉक्यूमेंट्स में आप जा करके, ठीक है। एक उदाहरण के तौर पे आपको बता रहा हूँ, ये आपने पिक ले ली, ठीक है। आप यहाँ से जितना क्रॉप करना चाहते हो इसको क्रॉप कर सकते हो, ठीक है ना, इसको क्रॉप कर सकते हैं। और यहाँ पर आप जो कलर आप देना चाहते हो, ग्रे देना चाहते हो या लाइट करना चाहते हो या फिर ब्लैक एंड वाइट आपको करना है, तो कोई भी कलर दे सकते हैं, ठीक है। इसमें और भी पिक आप अगर आपको और ऐड करनी है, जितने भी करनी है आप उसमें ऐड करते जाइए। जब आपका कंप्लीट हो जाए तो आपका जब पीडीएफ कंप्लीट हो जाएगा, ये बैक करेंगे तो इसको आप कोई नाम दे सकते हैं, यहाँ से रीनेम करके कोई नाम दे सकते हैं, ठीक है ना, ए एक्स वाई जेड कोई भी नाम दे दीजिए, फिर ओके कर दीजिए, ठीक है ना। फिर ये पीडीएफ है, इसको आप एडोब एक्रोबैट में ले जा सकते हैं और यहाँ से आपका पीडीएफ हो जाएगा। शेयर आपको जहाँ भी करना हो वहाँ आप शेयर कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसका प्रयोग आपको आंसर जब आपको राइटिंग करनी है, आंसर राइट करके आप उसकी पिक भेजेंगे हमको, जब हम क्वेश्चन आंसर कराने लगेंगे, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। फिर से एक बार आपको बता दें क्या करना है। तो अभी जो फिलहाल मैं आपको बता रहा हूं, जिनको ऑनलाइन क्लासेस ज्वाइन करनी है उनको कैसे पढ़ना है, ठीक है, एक बार फिर मैं आपको दिखा देता हूं, ठीक है। आपको जिस क्लास में ज्वाइन कराया जाएगा, जैसे ये क्लास है तो इस तरह से क्लासेस आएंगी, आप यहाँ पर आराम से पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। वैसे तो हमने अपनी तरफ से सभी चीज़ें बता दी हैं, लेकिन फिर भी अगर कुछ छूट गया हो, आपको न समझ में आया हो, डाउट हो तो पूछ लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद।